And welcome back to my channel. इस वीडियो में हम अब डिस्कस करने वाले हैं HPTET का, जो कि आपके नॉन मेडिकल का एग्ज़ाम आपका आज मॉर्निंग में हुआ था, उसको हम डिस्कस कर रहे थे। साइकोलॉजी पार्ट हमने डिस्कस कर लिया है। अब हम जो आपके ये General awareness का सेक्शन रहता है उसको डिस्कस करते हैं। सो बिना टाइम वेस्ट किए let's start. But उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, सो that आपको हर important update time to time मिलती रहे। So the first question is, where is the Devi temple located? तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है वो बी सरकाघाट रहने वाला है। नेक्स्ट है, which district of HP is Nagar Singh Tibba, sorry Narsingh Tibba peak? In which district of HP is Narsingh Tibba peak? तो कहाँ है वो? आपके चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। D will be the correct option. Next है आपका, which with which princely court was Nikka painter associated? तो किसके साथ थे वो भी चंबा डिस्ट्रिक्ट के साथ uh, जो थे एसोसिएटेड थे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, with which area are Gangi and Muhawa folk songs associated? तो किसके साथ है वो? बिलासपुर के साथ हैं। D will be the correct option. Next है, at which place near Shimla is golf course तो लोकेटेड? तो कहाँ है आपके? नालदेहरा में है। ठीक है, B will be the correct option. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, in which country is the famous temple of Angkor Wat Angkor Wat situated? तो कहाँ है ये आपका? ये आपका को D will be the correct option in it. ठीक है, नेक्स्ट है आपका, Chola and Dora are the popular traditional dresses of which of the following tribes? तो किसकी है वो? आपकी uh, गद्दी ट्राइब की है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, which is known as the Ajanta of Himalayas? Ajanta किससे बोला जाता है? हिमालयाज के ताबों को बोला जाता है। अलोरा ऑफ अलोरा पूछा जाए तो अलोरा किसे बोला जाता है? आपके जो मसरूर रॉक, रॉक का टेंपल है जो कि आपकी कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है, उसे बोला जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, what is the most important element of Satyagraha? तो क्या था सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनमें से? नॉन वायलेंस था। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, where did Mahatma Gandhi launch his first Satyagraha in India? तो कहाँ किया था उन्होंने? चंपारण ने किया था, में किया था। D will be the correct option. Next है, in which state was Panchayati Raj first introduced? तो कहाँ हुआ था ये? आपके राजस्थान में हुआ था इंट्रोड्यूस। नेक्स्ट है, what was the real name of Munshi Premchand? तो क्या है उनका रियल नेम था? उनका धनपत राय था उनका रियल नेम। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, Indian standard time is ahead of Greenwich by Greenwich mean time by, तो कितने मिनट? फाइव थर्टी आवर्स हम बोल सकते हैं, five and half hours minute से या आवर्स से वो आगे चलता है। ठीक है, हमारा टाइम।
नेक्स्ट है which one of the following is not a salt water lake. तो इसमें से चिल्का आपका, देन आपका पुलिकत, अ, जो है एंड आपका सांभर जो है, ये सारी क्या है, सॉल्टी वाटर लेक है, सॉल्ट वाटर लेक है आपका। वुल्लर जो है वो क्या है, fresh water, largest fresh water lake है आपकी। नेक्स्ट है Hindustan shipyard limited is located at, कहाँ है वो आपके विशाखापट्टनम में है। नेक्स्ट है आपका, अ, which national highway is known as Sher Shah Suri Marg, तो आपका नेशनल हाईवे वन को बोला जाता है ये, ठीक है। A, A will be the correct option. Next है what is the motto of national, uh, service commission, तो उनका मोटो क्या है, not me but you, A is the correct option. Next है whose birth anniversary is celebrated as national youth day in India, तो आपके किसकी, स्वामी विवेकानंद की बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया जाता है एज नेशनल यूथ डे, और कब सेलिब्रेट की जाती है ये, ट्वेल्थ जनवरी को सेलिब्रेट की जाती है। ये डे आपका ट्वेल्थ, अ, जो आपका national youth day is celebrated on twelfth January. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, अ, name the leader who was killed during the protest against Simon commission. तो साइमन कमीशन के टाइम में कौन से आपके लाला लाजपत राय, अ, जी जो थे उनको किल किया गया था। नेक्स्ट है who was the, uh, who when was India's first, when was India first participated in Olympic game, कब आपका इंडिया ने फर्स्ट टाइम ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट किया था, तो nineteen hundred A D will be the correct option, A will be the correct option. Next है in which schedule of Indian constitution contains the list of recognised language, तो आपके एट्थ स्केड्यूल में आती है ये, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, uh, which is the highest civilian award in India, तो कौन सा है आपकी Bharat Ratna is the correct answer. Next है which was the when was the World Trade Organization establish, तो कब हुई थी, वो हुई थी आपकी, uh, नाइनटीन नाइन्टी फाइव को, नाइनटीन नाइन्टी फाइव को, फर्स्ट जनवरी नाइनटीन नाइन्टी फाइव को हुई थी। नेक्स्ट है which organ breaks the fats to produce cholesterol, तो आपका किसको, आपकी पैनक्रियाज के पास एंजाइम्स होते हैं वही ब्रेक करते हैं आपके कार्बोहाइड्रेट्स को एंड, उम, जितने भी आपके प्रोटीन्स को, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, uh, who presides over the joint, presides over the joint sitting of the parliament. See preside बोल रहे हैं, कॉल कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है, प्रिसाइड कौन करता है, आपके लोकसभा का स्पीकर करता है, speaker of Lok Sabha will be the correct answer. Next है the most abundant rare gas in the atmosphere is, तो कौन सी है, वो है आपकी argon, D will be the correct option. Next है the chairman of national disaster management authority is, तो कौन है, वो होते हैं आपके home, uh, sorry prime minister, prime minister will be the correct answer. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, the NOTA was first used in which year in the election in India, तो फर्स्ट कब यूज हुआ था, वो हुआ था टू थाउजेंड नाइन में, B will be the correct option. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which, uh, city is called as Silicon Valley of India, तो किसको बोला गया है, बेंगलुरु को बोला गया है, D will be the correct option. Next है in which district of H P Kasol hot water spring is, uh, situated? तो हमने ये ऑलरेडी पहले भी डिस्कस किया है, वीडियोस बनाई हैं इस पर, आपने वो वीडियो देखी होगी तो आप बहुत ईजिली बता सकते हो कहाँ है, ये कुल्लू में है, ठीक है। सो ये थे आपके क्वेश्चंस आपके जो कि आपके इसमें पूछे गए हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट सेक्शन में हम केमिस्ट्री पार्ट को सॉल्व करेंगे। So till then you can rest and you can check your answer. अगर आपको वीडियोस यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.